Hello everyone, welcome back to my channel Exam Success Mantra. और आज हम deled 1st year English subject का थर्ड यूनिट का थर्ड यूनिट का नेक्स्ट क्वेश्चन लेने वाले हैं। और ये जो क्वेश्चन रिलेटेड है वो हमारा है intensive reading. तो हमें क्वेश्चन इस तरह से पूछा गया था, what are, what is meant by the intensive reading. Intensive reading का मतलब क्या है, describe its process, objectivity, advantage and limited. इसके हमें प्रोसेस बताने हैं, इसके ऑब्जेक्टिविटी यानी उद्देश्य बताने हैं, इसके क्या लाभ हैं ये बताने हैं, और इसके लिमिटेशन के बारे में हमें इस आंसर इस क्वेश्चन में बताना है। तो स्टार्ट करते हैं अपने सबसे पहले कि intensive reading की मीनिंग क्या है। तो एक थ्योरेटिकल पोर्शन बताने से पहले मैं इसको शॉर्ट में बता देती हूँ, एक शॉर्ट नोट या आप माइंड में समझ सकते हैं, जिसके बाद अगर उससे मतलब वो टर्म समझ गए तो आप अपनी लैंग्वेज में इसको रिटर्न कर सकते हैं। ठीक है, मैंने कोशिश करी कि थोड़ा ईजी हो जाए, तो आप मुझे कमेंट में ज़रूर बताना किस तरह से सही है, या फिर पूरा एक नोट्स ही बनाया जाए जैसे कि प्रीवियस वीडियो में बनाया गया है। ठीक है, तो सबसे पहले हम intensive reading का बारे में ही जान लेते हैं कि intensive reading क्या है। एक second, intensive reading, intensive reading की अगर हम बात करें, intensive reading हम दो तरह से ले सकते हैं। एक तो क्या है हमारी detail study of the text, text book या टेक्स्ट मटेरियल जो भी हमारे पास है उसकी डिटेल स्टडी करना, उसकी एक एक चीज़ के बारे में ढंग से पढ़ना। दूसरा क्या है, non content of the lesson. अगर हम लेसन नंबर वन ले रहे हैं तो उसके अंदर जो भी कंटेंट है उसके बारे में जानना, उसके बारे में डिटेल से जानना, वो क्या है। ये दो चीज़ें हमारे intensive reading में। intensive का मतलब हमें किसी भी चीज़ को डिटेल से पढ़ना, बस एक वर्ड में अगर लिखना हो तो किसी भी चीज़ को जो भी मटेरियल हमारे पास अवेलेबल है उसके बारे में डिटेल से पढ़ना। ठीक है, अगर हम इसकी बात करें detail study of the text means, इसका मतलब क्या है, तो इसका मतलब बन जाता है student master in the language. अगर इसका मतलब है कि जो स्टूडेंट है वो लैंग्वेज मास्टर है, मतलब उसे बहुत अच्छे से वो लैंग्वेज आती है। ठीक है, और अगर हम इन दोनों को साथ में मीनिंग लिख लें तो इसका मतलब हो जाता है कि student master in both language, language first है, and the content of the lesson, lesson के कंटेंट और जो लैंग्वेज उन दोनों में क्या हो जाता है, मास्टर्स हो जाता है। तो ये था इसका क्या है रीडिंग का जो क्या था मीन्स था। ठीक है, अब इसी चीज़ को आपको क्या करना है, बस एक पैराग्राफ के फॉर्म में लिखना है, जिससे क्या हो जाए जो आप इजीली उसको समझ पाएँ और आपको क्या रिटर्न करने में क्या हो ज़्यादा इजी पड़े। ठीक है, तो मैं आपको डिटेल से भी इसके बारे में बता देती हूँ। तो सबसे पहले हम देखते हैं intensive reading का meaning. Intensive reading means, intensive reading means a detail study of the text, जो टेक्स्ट है उसकी detail study. This means that, इसका मतलब है कि the student master all the language items, जो स्टूडेंट है वो मास्टर हो जाता ऑल द लैंग्वेज लैंग्वेज आइटम्स का मतलब दैट मीन्स, इसका मतलब है कि वोकेबलरी एंड स्ट्रक्चर, जो लैंग्वेज है, जो इंग्लिश लैंग्वेज है उसकी जो वोकेबलरी है, जो शब्दार्थ है, उसका जो स्ट्रक्चर है, जिस तरह से पैराग्राफ बनते हैं, जिस तरह से सेंटेंस बनते हैं, उस चीज़ को समझ पाना, उसमें master in the given lesson, किसी भी लेसन में जो उसकी वोकेबलरी है, जो स्ट्रक्चर है, उस चीज़ को समझ पाना, इसको मास्टर होना। He also known in a detail the content of the lesson, और साथ में वो एक तो वोकेबलरी को जानते हैं, दूसरे जो एक लेसन दिया गया है उसके कॉन्टेंट के बारे में क्या होता है डिटेल से जानते हैं, ठीक है। दिस मीन्स दैट इसका मतलब क्या बन जाता है, the student masters in both language and the content of the lesson. इसका मतलब ये है कि जो स्टूडेंट है वो मास्टर हैं, उन्हें अच्छे से आ गया है क्या लैंग्वेज एंड जो लेसन का कंटेंट होता है वो दोनों, ठीक है। एक अगर हम इनके in the word of Lurin, अगर हम ल्यूरिन, एक सेकेंड, एक सेकेंड वेट करिए, अगर हम in the word of Lurin, अगर हम ल्यूरिन के वर्ड में देखते हैं तो उन्होंने क्या कहा था intensive reading के लिए, उन्होंने कहा था the object of the intensive reading, intensive reading का जो ऑब्जेक्ट है, जो उद्देश्य है, a to get the book into the memory, जो बुक है उसको पूरी मेमोरी में डालना है, यानी जो भी बुक में लिखा है वो हमें समझ आना, समझ लेना उसको, ठीक है। एज कैसे मेमोरी में डालना, एज अ लिविंग मटीरियल, ऐसा नहीं कि जैसे कोई लिविंग चीज़ है इस तरह से हमें उसे समझना चाहिए। Which is child can use, जिससे चाइल्ड क्या होता है बाद में, सी ए एन है ये, ठीक है, जिसे चाइल्ड क्या है बाद में क्या कर सकते हैं, यूज कर सकते हैं। तो इस तरह से क्या है ये intensive reading के बारे में ये इन्होंने एक क्या थी, एक डेफिनेशन दी थी। अब ये हो गया हमारी कि intensive reading है क्या। तो अब हम पढ़ते हैं objective of the intensive reading. Intensive reading हमें पता चल गई क्या है, लेकिन इसके उद्देश्य क्या है। इसके उद्देश्य के लिए मैंने सेम तरह से एक क्या है माइंड में बनाने की कोशिश करें तो आप देखें, शायद आपके लिए हेल्पफुल हो। आप बताना जरूर कि हेल्पफुल था या नहीं, ताकि मैं आगे इस तरह से वीडियो बनाऊँ। अगर इतना हेल्पफुल नहीं लगेगा तो फिर मैं पैराग्राफ के फॉर्म में ही बनाने की कोशिश करूँगी, ठीक है। तो नेक्स्ट जो हमने पढ़ना था वो था हमारा, हमें पूछा गया था क्या, उसमें मीनिंग पूछी गई थी, दूसरे में क्या पूछा गया था, उसकी ऑब्जेक्टिविटी पूछी गई थी। तो ऑब्जेक्टिविटी सबसे पहले ऑब्जेक्टिव क्या है, इनेबल द स्टूडेंट, स्टूडेंट को इनेबल बनाना या स्टूडेंट को योग्य बनाना। किस चीज़ के योग्य बनाना, पहला तो क्या है, to understand, speak and write the correct English. किसमें, स्टूडेंट के इस योग्य बनाना कि वो अंडरस्टैंड कर पा रहे हैं, वो समझ पाएँ, वो बोल पाएँ और लिख, लिख पाएँ करेक्ट इंग्लिश को, ढंग से इंग्लिश को समझ पाएँ, बोल पाएँ और लिख पाएँ, ठीक है। दूसरा अनेबल द स्टूडेंट, किसमें अनेबल करना है, use the language without fear. Student का इस योग्य बनाना कि वो लैंग्वेज को यूज कर सके विदाउट फेयर, किसी फेयर मतलब डर, बिना किसी डर के। जैसे कि होता है ना, जो जैसे हिंदी भाषी लोग हैं या जिनकी अपनी अलग आ, क्या है मदर टंग है, वो अगर इंग्लिश को बोलने की कोशिश हो, वो मन में बोल लेते, उन्हें पता भी होता है कैसे बोलना है, लेकिन मुंह के बाहर नहीं बोल पाते। क्यों? क्यों वो एक फियर होता है कि पता नहीं मैं सही बोल रहा हूँ नहीं बोल रहा हूँ। और दूसरा उनका मदर टंग का जो टोन होता है वो इंग्लिश में आने लगता है, जिसकी वजह से उन्हें एक डर बना रहता है। और तो इसी डर को क्या करना होता है, ये एक ऑब्जेक्टिव, एक उद्देश्य बन जाता है कि इसी डर को बच्चे से निकालना है, ठीक है। एंड दूसरा क्या है, to develop habit of thinking in in English. मतलब क्या है, उनमें उनमें क्या है, एक हैबिट को डेवलप करना। कैसी हैबिट, हैबिट में ना आदत को डेवलप करना, थिंकिंग इन इंग्लिश, कि वो इंग्लिश में ही सोचे। जैसे कि अगर हिंदी भाषी की बात करूँ तो वो जब भी कोई सेंटेंस बोलेंगे तो पहले उसे हिंदी में सोचते हैं, उनका दिमाग हिंदी में चलता है, उसके बाद उसे ट्रांसलेट करना होता है। लेकिन इसका ऑब्जेक्ट ये है कि बच्चों को इस योग्य बनाना कि वो इंग्लिश में ही सोचें, ठीक है। ये दो ऑब्जेक्ट हो गए। तीसरा जो ऑब्जेक्ट है उनका वो है to help the student, student की हेल्प करना। किस बारे में हेल्प करना, इम्प्रूविंग दियर नॉलेज, उनके नॉलेज को इम्प्रूव करना। और दूसरे क्या, command over the English, English के ऊपर एक अच्छी कमांड होना, एक अच्छी पकड़ बनाना इंग्लिश के ऊपर। और जब कोई रीड करता है कोई भी चीज़, कोई भी बुक्स, उसका कुछ ना कुछ नॉलेज उसका बढ़ता है। तो उनका एक मोटिव ये हो जाता है कि उनके नॉलेज को क्या करना, इम्प्रूव करना और उनको जो इंग्लिश पढ़ रहे हैं उसमें एक अच्छी कमांड बनाना, ठीक है। तीन हो गए। नेक्स्ट पॉइंट की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट पॉइंट है to give them a practice, उन्हें एक अच्छी प्रैक्टिस देना। एक सेकेंड, उन्हें एक अच्छी प्रैक्टिस देना, किस बात की अच्छी प्रैक्टिस देना है, अच्छी प्रैक्टिस देना है इन द करेक्ट प्रोनाउंसिएशन, कि वो ढंग से प्रोनाउंसिएशन करें, क्योंकि प्रोनाउंस में बहुत दिक्कत आती है, अपनी मदर टंग कहीं ना कहीं उसमें क्या करने लगती है, इंटरफेयर करने लगती है, ठीक है। इंटोनेशन की कब चढ़ा, जो हमारा वॉइस है उसमें कब हमें जोर देना है, कब उतार चढ़ाव, ये सब सिखाना। एंड मॉड्यूलेशन और वॉइस, इसका भी मतलब वही है कि हमारे अपने वॉइस को मॉड्यूल करना सिचुएशन के अकॉर्डिंग, जहाँ पे जैसे जो जैसे हम हिंदी में हमें पता है कहाँ पे हमें जोर देना है, ऑटोमेटिकली वो सब चीज़ें निकलने, क्यों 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 हमारी हैबिट में शुमार हो चुकी हैं। तो इसी तरह से हमें क्या होता है, एक प्रैक्टिस देना होता है बच्चे को जो कि ये चीज़ों को सीख सकें। अब इसी चीज़ को क्या करना है, आपको पैराग्राफ के फॉर्म में लिखना है अपने आंसर बुक में, ठीक है। तो अपने बढ़ते हैं फर्स्ट उसमें। तो दूसरा हमारा जो पॉइंट था ऑब्जेक्टिविटी ऑफ intensive reading. तो पहला जो हमारा मीनिंग है वो है to enable the student to understand, speak and the writing the English, मतलब स्टूडेंट को इस योग्य बनाना कि वो इंग्लिश को अंडरस्टैंड कर समझ पाएँ, बोल पाएँ और लिख पाएँ ढंग से, ठीक है, सही से लिख पाएँ। To help the student, student की हेल्प करना किसमें, इन इम्प्रूविंग दियर नॉलेज, उनके नॉलेज को बढ़ाने में, इम्प्रूव करने में, and command over the English, English में एक अच्छी कमांड के लिए। नेक्स्ट पॉइंट, नेक्स्ट पॉइंट है आपका टू अनेबल द लर्नर या स्टूडेंट, स्टूडेंट को इस योग्य बनाना to use the language without fear, बिना डरे वो किसी लैंग्वेज को यूज कर पाए या इंग्लिश को यूज करे, and to develop the habit of thinking in English, और एक हैबिट डेवलप करना कि वो इंग्लिश में ही सोचें। अगला पॉइंट है to give them a practice, उन्हें एक अच्छी प्रैक्टिस देना किसमें, इन करेक्ट प्रोनाउंसिएशन, ताकि वो करेक्ट प्रोनाउंस करें, intonation and modulation of the voice. तो ये हो गए इसके ऑब्जेक्टिव्स, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट की ओर बढ़ते हैं।
नेक्स्ट एक मिनट आप नेक्स्ट पॉइंट की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट पॉइंट है हमारा प्रोसीडर, यानी उसकी प्रोसेस क्या है। तो सबसे पहले जब हम पढ़ाने जाते हैं तो हम बच्चे को क्या करते हैं, हम एक इंट्रोडक्शन देते हैं बच्चे को। क्यों इंट्रोडक्शन देने का क्या मतलब होता है, जब हम किसी भी कॉन्टेक्ट के बारे में, उसके बैकग्राउंड के बारे में या उसके बारे में थोड़ा बहुत इंट्रोडक्शन दे देते हैं तो बच्चे को उसमें एक इंटरेस्ट क्रिएट क्रिएट होता है। तो उस इंटरेस्ट को क्रिएट करने के लिए सबसे पहले क्या होता है, एक इंट्रोडक्शन दिया जाता है। देता कौन है, टीचर देता है, ठीक है। The teacher give an give an introductive talk. Teacher क्या होता है, एक इंट्रोडक्टिव टॉक देता है, एक इंट्रोडक्टिव बातें करता है अपने बच्चों से टू एरोज, यानी पैदा करने के लिए the interest of the peoples, people यानी स्टूडेंट, स्टूडेंट में इंटरेस्ट पैदा करने के लिए वो इंट्रोडक्टिव टॉक या थोड़े से बातें करता है अपने बच्चों से। या फिर वो क्या कर सकता है, he also present a little of the subject material, या वो थोड़ा सा सब्जेक्ट मटेरियल को क्या कर सकता है, उसकी समरी टाइप में कि कहानी में आगे क्या होने वाला है, इस तरह से वो क्या करता है, प्रेजेंट करता है इट्स बैकग्राउंड या कहानी के बैकग्राउंड को प्रेजेंट करता है, जिससे क्या होता है बच्चों में इंटरेस्ट क्रिएट होता है, ठीक है। He may ask some question to test the previous knowledge of the people, या फिर वो क्या करता है, कुछ क्वेश्चन को पूछ सकता है, आस्क करता है, क्यों, टू टेस्ट, ये जानने के लिए कि बच्चे को प्रीवियस नॉलेज क्या है, टू टेस्ट करने के लिए previous knowledge of the student या ऑफ द पीपल्स, पीपल्स का जो प्रीवियस नॉलेज है उसको चेक करने के लिए वो क्वेश्चन कर, इस तरह से वो किसी चैप्टर को शुरू कर सकता है, ठीक है। या तो क्या कर सकता है, वो कुछ क्वेश्चन पूछ ले तो उससे भी क्या होता है, एक मूड बन जाता है पढ़ाई का, या फिर वो स्टोरी के पीछे क्या होने वाला है, एक थोड़ा बैकग्राउंड नॉलेज दे दे उसको, है ना, या फिर इंट्रोडक्टिव कुछ टॉक कर ले बच्चों से जिससे उनका इंटरेस्ट क्रिएट हो। नेक्स्ट स्टेप में क्या होता है, फर्स्ट स्टेप में क्या था, इंट्रोडक्शन। नेक्स्ट स्टेप में क्या होता है, नेक्स्ट स्टेप में क्या होता है, model reading is given by the teacher. Teacher एक मॉडल रीडिंग देता है बच्चों को, मतलब प्रेजेंट करता है। कैसे, सबसे पहले क्या होता है, टीचर क्या है, किसी पैराग्राफ को पढ़ेगा, है ना, मतलब पढ़ने का मतलब क्या है, टीचर ये बताना चाहता है कि हम पैराग्राफ को कैसे पढ़ेंगे, जिससे बच्चे क्या है पैराग्राफ को एक करेक्ट प्रोनाउंसिएशन सीखते हैं, कहाँ पे स्ट्रेस देना है ये सीखते हैं, कहाँ पे इंटोनेशन के बारे में सीखते हैं, ये सब चीज़ें बच्चे सीखते हैं तब टीचर से, ठीक है। ही रीड अप, उसमें क्या करता है, मॉडुलर रीडिंग में क्या करता है, ही रीड अ पैसेज, वो एक पैसेज को रीड करता है with the correct pronunciation, stress and intonation. Correct pronunciation के स्ट्रेस के साथ, जहाँ पे स्ट्रेस देने की ज़रूरत है, एंड इंटोनेशन के साथ, यानी कि वॉइस के उतार चढ़ाव के साथ वो क्या करता है, एक मॉडल देता है किसका, रीडिंग का, कि किस तरह से पढ़ना है। उसके बाद स्टूडेंट पढ़ेंगे, जब टीचर ने पढ़ दिया तो कौन पढ़ेगा, स्टूडेंट पढ़ेंगे। थर्ड स्टेप क्या होता है, loud reading by the student. Student क्या होता है, लाउड रीडिंग करते हैं। लाउड रीडिंग करने से होता है कि टीचर उसको समझ पाते हैं, सुन पाते हैं कि सही प्रोनाउंसिएशन कर रहे हैं या नहीं कर पा रहे, और दूसरा स्टूडेंट भी अपनी वॉइस को सुन पाते हैं और वो भी समझ पाते हैं कि हम ढंग से प्रोनाउंस कर पा रहे हैं या नहीं कर पा रहे हैं, ठीक है। उसके बाद जब दोनों ने पढ़ते उसके बाद क्या एक्सप्लेन करना होता है किसी मटेरियल को ताकि बच्चे उसको समझ पाएँ, ठीक है। The teacher explain new word, phrase, sentence, patterns and point of the functional grammar through the various device. तो जो टीचर होता है उसके बाद नया वर्ड, फ्रेज, सेंटेंस, पैटर्न जो भी चीज़ें आती हैं उसको एक्सप्लेन करते हैं अलग अलग तरीके से ताकि बच्चे को अच्छे से समझ आए। नेक्स्ट पॉइंट, अगला जो पांचवा और लास्ट पॉइंट होता है, लास्ट में क्या करेंगे, तो उस लास्ट में क्या करता है, जब वो पढ़ा देता है टीचर पढ़ा देगा स्टूडेंट उसको क्या क्या करेंगे, स्टूडेंट को समझ आए या ना आए उसके लिए क्या कहते हैं, कुछ क्वेश्चन पूछता है टीचर। लास्ट में क्या करना, बस वही क्वेश्चन पूछना है। Comprehensive question should be ask by the teacher. Comprehensive understand के साथ क्वेश्चन पूछना, यानी कि रट लिए है ना, क्वेश्चन पूछना पूछे जा सकते हैं किसके द्वारा, टीचर के द्वारा। क्यों, to test the understand of the student, student के अंडरस्टैंड को समझ समझने के लिए कि स्टूडेंट कितना अंडरस्टैंड किया है इसको समझने के लिए क्या करते हैं, वो एक टेस्ट लेते हैं, ठीक है, जिसमें वो आ, मतलब क्वेश्चन पूछते हैं, ठीक है, टेस्ट करने के लिए। तो ये हो गया उसके क्या हो गए, आ, ये हो गया उसका प्रोसेस कि किस तरह से हम क्या intensive reading करते हैं। अगला हमें पूछे गए थे इससे intensive reading के आ, एडवांटेज क्या है, क्या क्या फ़ायदा, advantage of the intensive reading. तो पहला एडवांटेज क्या है, intensive reading increase the active vocabulary of the learner. जो intensive reading होती है, मतलब हम डिटेल से किसी चीज़ को पढ़ रहे हैं तो उससे क्या होती है, हमारी वोकेबलरी इंप्रूव होती है। वो वैसे भी अगर हम कोई भी चीज़ पढ़ते हैं तो हम नए नए वर्ड को उसमें सीखते हैं, तो यही intensive reading में होता है, ठीक है। इट हेल्प, इट हेल्प मतलब जो intensive reading है वो हेल्प करती है the peoples in learning grammar, और इससे वो थोड़ा बहुत ग्रामर भी सीखते हैं, लेकिन बहुत अच्छा ग्रामर सीखने का मेथड ये नहीं है, ठीक है। It improve the power of expression, और एक्सप्रेशन की पावर से जैसे हम टीचर सामने से पढ़ता है, रीड करता है, तो वो क्या होता है, करेक्ट प्रोनाउंसिएशन और स्ट्रेस के साथ, इंटोनेशन के साथ सीखना है, तो एक्सप्रेशन देता है, तो बच्चे भी उस एक्सप्रेशन को पकड़ने की कोशिश करते हैं। तो इससे क्या होता है, पावर ऑफ एक्सप्रेशन, यानी बच्चों के एक्सप्रेशन की जो पावर है वो बढ़ती है। तो ये थे कुछ क्या थे उसके एडवांटेज थे, यानी कुछ उसके लाभ थे। आगे जो है हमें पूछा गया था लास्ट टॉपिक, वो पूछा गया था हमें लिमिटेशन। तो लिमिटेशन क्या है, it does not impart any joy and interest of the peoples. It does not, ये नहीं देता, इम्पार्ट मतलब इम्पार्ट मतलब प्रवेश या प्रदान नहीं करता है, एनी जॉय कोई मज़ा या इंटरेस्ट बच्चे को प्रदान नहीं करता है इस तरह की रीडिंग से, मतलब प्राप्त नहीं होता है, इस तरह से समझ लीजिए। It it is not, it is of the very limited utility in the function of active vocabulary of the people. मतलब ये वेरी लिमिट लिमिटेड यूटिलिटी मतलब बहुत कम उपयोगी होती है फंक्शनल एक्टिव वोकेबलरी, जो वोकेबलरी है, एक्टिव वोकेबलरी है, उसे सीखने में बहुत कम आ, क्या होती है ये उपयोगी होती है, बहुत अच्छी वोकेबलरी हम इस चीज़ से नहीं सीख पाते हैं, ठीक है। It does not give a good knowledge of the grammar, और ग्रामर का भी गुड नॉलेज नहीं होता, हमारा ध्यान ज़्यादा उसको क्या होता है रीड करने में, उसको करेक्टली प्रोनाउंस करने में और उसको इंटोनेशन में ज़्यादा ध्यान होता है जब हम intensive reading करते हैं। तो इस तरह से हमारा ग्रामर नॉलेज से इतना ज़्यादा इंप्रूव नहीं होता है। वोकेबलरी पे बहुत ज़्यादा हाँ फ़र्क ज़रूर पड़ता है, लेकिन बहुत अच्छी वोकेबलरी हम इस तरह से नहीं सीख सकते। दूसरे बच्चे को इस तरह से सीखने में इंटरेस्ट एंड एन्जॉय नहीं मिलता है, क्यों? क्योंकि उसको बहुत अच्छे से जब तक वो अंडरस्टैंड नहीं कर पाएगा इस चीज़ को बहुत अच्छे से, तो उसे उसमें कभी भी आ, क्या प्लेजर या इंटरेस्ट जैसी चीज़ें क्रिएट नहीं होती हैं, ठीक है। तो यहाँ पे ये क्वेश्चन कंप्लीट होता है। फिर मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। तब तक के लिए आपको लेक्चर पसंद आता है तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और अपने कमेंट ज़रूर दें कि आपको इस तरह से लेक्चर पसंद आ रहा है या नहीं आ रहा है, ठीक है। फिर मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में।